जमीन के कुछ फीट नीचे ही प्राचीन रहस्य दबे हो सकते हैं, इसलिए इसमें कोई आश्चर्य की बात नहीं है कि कंस्ट्रक्शन मजदूरों को अक्सर कुछ अद्भुत चीजें मिल जाती हैं, लेकिन पिछले कुछ वर्षों में इनमें से कुछ खोजें वास्तव में चौंकाने वाली रही हैं। प्राचीन ममीज से लेकर एक बहुत ही कीमती मकड़ी तक। आइए कंस्ट्रक्शन वर्कर्स के द्वारा की गई कुछ सबसे अविश्वसनीय खोजों के बारे में जानते हैं। नंबर 10, भविष्य के लिए संदेश। 2015 में Massachusetts Institute of Technology building के निर्माण के दौरान श्रमिकों ने एक अजीब सीलबंद ग्लास कंटेनर खोद निकाला। कुछ जांच से पता चला कि ये उन्नीस सौ सत्तावन में इलेक्ट्रॉनिक्स, कंप्यूटिंग और परमाणु विज्ञान के लिए बनाई गई हाईटेक लैब के उद्घाटन के दौरान दफनाया गया एक टाइम कैप्सूल था। कैप्सूल में वैज्ञानिक कागजात और सामग्री शामिल थी, जिसमें क्रोएटॉन नामक एक इलेक्ट्रॉनिक उपकरण था, जिससे कंप्यूटिंग दुनिया में क्रांतिकारी बदलाव लाने की उम्मीद की गई थी। ये ऐसा कभी कर नहीं पाया, जिसका अर्थ है कि भविष्य उन एमआईटी प्रोफेसर्स के लिए शायद उतना ही निराशाजनक है जितना कि ये हमारे लिए है। होवरबोर्ड और उड़ने वाली कार्स को 2015 में आ जाना था और देखो हमें क्या मिला। खैर, ये कैप्सूल अट्ठावन साल तक दफन रहा। इसके आगे एक सख्त निर्देश लिखा हुआ था, इसे उन्नीस सौ सत्तावन तक ना खोला जाए, तो हमने इसे 942 साल पहले ही खोल दिया। भाई, साइंस के पुराने भूत हमें बड़े गुस्से से देख रहे होंगे, है ना? <laughs> उसी वर्ष किंग्सी के पास एक पुल का रिनोवेशन करने वाले एक स्कॉटिश निर्माण दल को खुदाई के दौरान एक मेटल का जंग लगा हुआ बक्सा मिला, जिसमें सितंबर अठारह सौ चौरानवे के एक अखबार की कतरन, एक पेपर स्क्रॉल और एक विस्की की बोतल थी। ये तो उनके दिन भर की कड़ी मेहनत का परफेक्ट इनाम निकला। लेकिन इससे पहले कि वर्कर्स इस 121 साल पुरानी एज्ड स्कॉच का आनंद ले पाते, हाईलैंड फोक म्यूजियम वाले वहां पर आ गए। टाइम कैप्सूल को दफनाने वाले व्यक्ति की पहचान तो एक रहस्य बनी हुई है, लेकिन ये मान लेना उचित है कि वो शायद फिलहाल तो इसे लेने वापस नहीं आने वाला। नंबर 9, स्ट्रीट में तैरना। यदि क्रूज शिप समुद्र में तैरते होटल हैं तो उन जहाज को क्या कहेंगे जो कि जमीन पर होटल्स के नीचे दबे हुए हैं। 2016 में वर्जीनिया के अलेक्जेंड्रिया का ये मामला इसी तरह के कई अटपटे सवाल खड़े करता है। होटल इंडिगो के नदी किनारे निर्माण के दौरान 1775 और सत्रह के बीच समुद्र यात्रा करने वाले एक बड़े और भारी जहाज की खोज की गई। पहले तो निर्माण मजदूरों को जहाज का बो दिखाई दिया। इसके बाद पुरातत्वविदों ने तुरंत आगे का काम अपने हाथ में ले लिया। उन्होंने एक बहुत पहले बीते हुए युग के लगभग 50 फीट लंबे अवशेषों को खोज निकाला। हालांकि शुरू में यह अजीब लग रहा था कि एक जहाज जमीन में दफन है, लेकिन थोड़ी और खुदाई के बाद सच्चाई का पता चल गया। जिस क्षेत्र में जहाज की खोज की गई थी वो कभी एक बंदरगाह हुआ करता था, लेकिन फिर शहर धीरे धीरे बाहर की ओर फैलता गया और इसी रहस्यमय जहाज के दफन होने के बाद इसके ऊपर भी फैल गया। इससे भी अधिक आश्चर्यजनक बात तो यह है कि इसकी लकड़ी इतने वर्षों के बाद भी सड़ी नहीं, क्योंकि इस मिट्टी से भरी कब्र में ऑक्सीजन नहीं पहुंच पाती है, जिससे सड़न पैदा करने वाले बैक्टीरिया इससे दूर रहते हैं। ये जहाज मूल रूप से या तो कार्गो या मिलिट्री उद्देश्यों के लिए इस्तेमाल किया गया था, लेकिन लगता है कि अब किसी का करियर बदलने वाला है। होटल इंडिगो के बेल बॉय बोटी को ये बेहद पसंद आ गया है। लेकिन एक खोज इससे भी ज़्यादा अजीब है। लोअर मैनहट्टन के बीच में ग्राउंड ज़ीरो में एक डूबे हुए जहाज़ की खोज की गई। जुलाई 2010 में निर्माण मजदूरों ने सड़क के लेवल से 22 फीट नीचे वर्ल्ड ट्रेड सेंटर की पूर्व साइट पर पुनर्निर्माण के दौरान जब ये जहाज़ खोज निकाला, इसकी लकड़ी में रिंग्स के विश्लेषण से पता चलता है कि जहाज़ का निर्माण फिलाडेल्फिया में किया गया था। हालाँकि ये स्पष्ट नहीं है कि जहाज़ दुर्घटनावश डूब गया था या जानबूझकर डुबोया गया था, ताकि मैनहट्टन समुद्र तट को आगे फैलाने में रास्ता साफ़ हो जाए। खैर, जो भी हो, उन मजदूरों ने सपने में भी नहीं सोचा होगा कि वहाँ एक ऐतिहासिक समुद्री जहाज़ निकल आएगा। नंबर आठ, महँगी पड़ी मकड़ी। आमतौर पर जब भी कोई मल्टी मिलियन डॉलर के प्रोजेक्ट में देरी होती है तो वो बजट की कमी, संसाधनों की कमी या इसी तरह की जटिलताओं के कारण होती है। लेकिन 2012 में एक प्रोजेक्ट एक अत्यंत अजीब सी बाधा के कारण थम गया। मकड़ियाँ इसकी जिम्मेदार थीं। एक प्रकार की मकड़ी जिसे ब्रेकन बैट के मेश वीवर कहा जाता है। और काम इसलिए नहीं रोकना पड़ा क्योंकि बिल्डर्स काम करने से बहुत डर रहे थे। ये मकड़ी जिसे पहले विलुप्त मान लिया गया था, सैन एंटोनियो, टेक्सास में 15.1 मिलियन डॉलर के हाईवे निर्माण प्रोजेक्ट के बीच में पाई गई थी। ये खास मकड़ी एक छह फीट लंबे अंडरग्राउंड स्पाइडर होल में पाई गई थी और इसकी पहचान इसकी अजीब सी ट्रांसुलेंट बॉडी से की गई, क्योंकि इस प्रजाति को 30 वर्षों में कभी नहीं देखा गया था। निर्माण को तब तक रोक दिया गया जब तक कि US fish and wild life service और फेडरल हाईवे एडमिनिस्ट्रेशन ने काम को आगे बढ़ाने का सबसे सुरक्षित तरीका डिसाइड नहीं कर लिया। उन्होंने अपना निर्णय लेने में दो साल लगा दिए और वो इस प्रोजेक्ट की फाइनेंशियल टीम के लिए बहुत ज़्यादा निराशाजनक था। इस पारदर्शी बिना आँखों वाली मकड़ी के घर को डिस्टर्ब किए बिना काम जारी रखने के लिए ये डिसाइड किया गया कि एक अंडरपास बनाने की मूल योजना को बदलकर वहाँ पर एक ओवरपास बनाया जाएगा। इसका मतलब था कि उस प्रोजेक्ट की कुल लागत में 30 मिलियन डॉलर की बढ़ोतरी करना। ये शायद अब तक का सबसे महँगा डोंट डिस्टर्ब साइन होगा। नंबर सात, खजाना मिला। फ्रेस्नो में प्रॉपर्टी के मालिक टिम जोन्स का तो जैकपॉट लग गया जब उन्होंने एक पूर्व ज्वेलरी स्टोर में इन्वेस्ट किया और उसके रिनोवेशन के लिए एक कंस्ट्रक्शन टीम को काम पर रखा। कुछ पुरानी अलमारियों को हटाते समय एक वर्कर को अचानक हीरे से भरे कई लिफाफे मिले। जोन्स का सौभाग्य था कि वर्कर्स ईमानदार थे और ये खजाना उन्हें वैसे के वैसा सौंप दिया। इस जगह के पिछले मालिक का निधन इस खोज से छह साल पहले हो गया था। उन्होंने बाद में काम आने के उद्देश्य से इन गहनों को छुपा दिया था, लेकिन इन्हें पुनः प्राप्त करने का मौका उसे कभी नहीं मिला। उसकी मृत्यु के बाद उसके परिवार ने ये बिज़नेस बेच दिया। मैं शर्त से कह सकता हूँ कि अब उन्हें लग रहा होगा कि बेचने से पहले काश उन्होंने अच्छे से यहाँ झाड़ू लगवाई होती। पिछले मालिक की बेटी ने इन हीरों पर अपना दावा करने की कोशिश भी की, लेकिन चूँकि इमारत की बिक्री पहले हो गई थी, इसलिए उसे बहुत देर हो चुकी थी। हालाँकि मैं उसे कोशिश करने के लिए दोषी नहीं मानता। आखिर किसने सोचा होगा कि कुछ पुरानी अलमारियाँ इतनी मूल्यवान हो सकती हैं। नंबर छह, सबवे से अतीत में।
2016 में रोम में एक नई मेट्रो लाइन के लिए एग्जीबिशन कार्य करते समय निर्माण श्रमिकों को अपने शहर के शानदार इतिहास की याद दिलाने वाली चीजें मिल गईं। शुरू में एक पुरानी दबी हुई चट्टान की दीवार जैसा कुछ लग रहा था, लेकिन जल्द ही निकलने लगे भुलाए जा चुके मोजाइक और कमरे, और अंततः पूरी तस्वीर क्लियर हो गई जब पता चला कि एक पूरा का पूरा प्राचीन रोमन बैरक है। लगभग दस हजार वर्ग फीट में फैले इस विशाल बैरक का उपयोग दूसरी शताब्दी ईस्वी में किया गया था, जब सम्राट हेड्रियन का शासनकाल था। साइट में उनतालीस कमरों वाला एक 330 फीट का दालान भी शामिल था। माना जाता है कि इसमें सम्राट के बेहतरीन निजी गार्ड रहते थे। जैसे कि इतनी ही खोज चौंकाने के लिए काफी नहीं थी। बैरकों में मानव हड्डियां, कांस के सिक्के और कंगन भी निकले। यह संभव है कि समय के साथ इमारत को नष्ट कर दिया गया और नए स्ट्रक्चर्स की नींव को मजबूत करने के लिए इसे दफन कर दिया गया। लेकिन जहां तक हड्डियों का सवाल है, हम केवल अटकलें ही लगा सकते हैं कि वे कैसे यहां तक पहुंची। इसी असाधारण खोज के कारण स्टेशन के डिजाइन को बदल दिया गया ताकि इन बैरक को वहीं पर रहने दिया जाए, और उम्मीद है कि बोनी द रोमन टिकट कार्यालय में काम कर रहा होगा। नंबर पांच, विस्फोटक खोज। दिसंबर 2016 में जर्मनी के ऑक्सबर्ग शहर को क्रिसमस की शुरुआत में ही एक विस्फोटक गिफ्ट मिल गया। सेंट निक के शहर में आने से एक सप्ताह पहले शहर के बीचों बीच निर्माण श्रमिकों ने ब्रिटिश रॉयल एयरफोर्स का दो टन का एक लाइव बम खोजा। लेकिन ब्रिटेन के कुटिल मजाकिया अंदाज के बावजूद ये कोई भद्दा सा क्रिसमस पैक नहीं था। ये सत्तर वर्षों से भी अधिक समय से वहां था। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान ऑक्सबर्ग पर भारी बमबारी की गई और ये शहर में पाया गया अब तक का सबसे बड़ा बम था। ये बात अविश्वसनीय है कि उस समय ये फटा नहीं था, लेकिन इस बात ने खतरे को और भी गंभीर बना दिया। चौवन हजार लोगों ने तुरंत अपने घरों को खाली कर दिया, जबकि दो बम विशेषज्ञों ने चार घंटे तक कड़ी मेहनत करके उस डिवाइस को सुरक्षित बना दिया। इसे कहते हैं धरती को हिलाने वाली खोज। नंबर चार, लपेटा और दफनाया गया। ताइझो में एक सड़क को चौड़ा करते समय श्रमिकों को जमीन से छह फीट नीचे दबी एक अजीब सी वस्तु मिली। वे चकित थे क्योंकि ये वस्तु किसी भी रिकॉर्ड में लिस्टेड नहीं था, जिसका अर्थ है कि शायद इस शहर से भी ज्यादा पुरानी थी ये। पहली बार में तो एक अटपटा सा सॉलिड ब्लॉक जैसा कुछ लग रहा था, लेकिन जब पुरातत्वविद वहां पहुंचे तो उन्हें सच्चाई का एहसास हुआ। पुरातत्वविदों ने पाया कि बॉक्स में एक ढक्कन था और इसे खोलने से अंदर रखी चीज दिखी, जो कि लिनन और कपड़ों की परतों में लिपटी हुई एक ममी, जो अविश्वसनीय रूप से संरक्षित थी। इसके आभूषण और संरक्षण तकनीकों के आधार पर पुरातत्वविदों ने निर्धारित किया कि ये एक महिला थी और ये मिंग राजवंश की एक प्रमुख सदस्य रही होगी, जो कि लगभग 700 साल पहले अस्तित्व में था। लेकिन जहां तक कंस्ट्रक्शन वर्कर्स द्वारा संरक्षित ममियों को खोजे जाने की बात है, तो शिनझुई की तुलना में कोई भी नहीं है। ये अब बीसवीं सदी की सबसे महत्वपूर्ण पुरातात्विक खोजों में से एक मानी जाती है। हान राजवंश की इस ममी के अपने बाल, कोमल त्वचा और लचीले अंग अब तक सुरक्षित हैं, लेकिन जो इसकी सबसे प्रभावशाली बात है और जो इसे मानव इतिहास में सर्वश्रेष्ठ संरक्षित ममी का खिताब दिलाती है, वो ये है कि 2000 वर्ष से अधिक पुरानी होने के बावजूद शिनझुई में सड़ने के बहुत कम निशान हैं। उन्नीस सौ इकहत्तर में निर्माण श्रमिकों द्वारा इसकी खोज के बाद से इसका संरक्षण और ऐसे बचा रहना वैज्ञानिकों को चकित कर रहा है, लेकिन लगता है कि एसिडिक लिक्विड पेस्ट सोखने वाला कोयला, मिट्टी और रेशमी कपड़े की परतों ने मिलकर जीवाणुओं और ऑक्सीजन को इससे दूर रखा है। इसलिए यदि आप 2000 वर्ष की उम्र में भी अच्छा दिखना चाहते हैं तो आपको अपने स्किन केयर के रूटीन को बदलने की जरूरत है। नंबर तीन, दफन खजाना। अगली बार जब आपके आसपास बस का किराया देने के लिए छुट्टे पैसे ना हो तो अपनी जेब खोदने के बजाय बेहतर होगा आप जमीन में खुदाई करें। <laughs> 2016 में दक्षिणी स्पेन में एक पाइप बिछाने के काम के दौरान निर्माण श्रमिकों को उन्नीस सजावटी रोमन जार मिले, जिनके अंदर कुल आधा टन रोमन सिक्के थे। पचास हजार सिक्कों का ये एसोर्टमेंट तीसरी शताब्दी के अंत और चौथी शताब्दी के प्रारंभ के समय का है और इन पर सम्राट मैक्सिमियन और कॉन्स्टेंटाइन के शिलालेखों की मुहर लगी है। हालाँकि ये खोज संभावित रूप से लाखों की थी, लेकिन ऐसा लगता है कि मजदूरों ने इन सिक्कों के ऐतिहासिक विश्लेषण जैसे ऊंचे मकसद से इन्हें डोनेट कर दिया और वैसे भी इनमें से एक भी सिक्का किसी वेंडिंग मशीन में फिट नहीं हो सकता था, इसलिए शायद उन्होंने ठीक ही किया। ऐतिहासिक हुप से शूटिंग। माइकल जॉर्डन और लेब्रॉन जेम्स जैसे खिलाड़ियों से पहले भी शायद स्टार हुप शूटर हुआ करते थे और वो थे प्राचीन माया जाति के लोग। 2012 में एक ऐसा विश्वसनीय संयोग हुआ कि मैक्सिको के युकाटन में एक नए बास्केटबॉल कोर्ट की नींव खोदते समय श्रमिकों को एक दिलचस्प चीज मिली। वो था एक और बॉल गेम का कोर्ट। बस फर्क ये था कि ये सदियों पुराना था। इस जमीन में दफन कोर्ट को एक जमाने में माया बॉल गेम के लिए इस्तेमाल किया गया था। ये खेल पूर्व हिस्पैनिक मैक्सियन सभ्यता के दौरान राजनीतिक विवादों को सुलझाने के लिए नियमित रूप से इस्तेमाल किया जाता था। खिलाड़ियों को अपने हाथों का उपयोग किए बिना ही इस कोर्ट के किनारों में लगे पत्थर के हुप्स के अंदर एक रबड़ की गेंद को बाउंस करना होता था। हालाँकि आजकल के एनबीए के विपरीत इस खेल में जीत और हार का मतलब जीवन और मौत का सवाल होता था। देवताओं को खुश करने के लिए या राजनीतिक उद्देश्य की पूर्ति के लिए अक्सर हारे हुए लोगों की बलि दे दी जाती थी। ये बड़ा ही खौफनाक लगता था, लेकिन अगर हम कभी एनबीए से ऊब जाएं तो हम भी ऐसी शर्तें रख सकते हैं और उसको रोचक बना सकते हैं। इससे पहले कि मैं आज की आखिरी निर्माण मजदूर दल के अविश्वसनीय खोज का खुलासा करूं, यहाँ कुछ सम्मानजनक उल्लेख और भी हैं जिन पर गौर किया जाना चाहिए। सबसे पहला ब्राजील के एक निर्माण दल का है, जिनका सामना 2016 में अपनी साइट पर एक रेंगती हुई सरप्राइज के साथ हुआ। ये था एक 33 फीट और 900 पाउंड का एनाकोंडा। ये विशाल सांप एक गुफा में रह रहा था जो साइट पर एक नियंत्रित विस्फोट के कारण खुल गई और ये कार्यस्थल में घुस आया। इस जानवर को अंततः मार दिया गया, जो सुनने में बड़ा क्रूर लगता है, ये देखते हुए कि उन्होंने उसके घर को भी उड़ा दिया। अगली जिज्ञासा एडिनबर्ग के ओल्ड टाउन में एक खुदाई के दौरान खोजी गई। एक कार पार्क को तोड़ने के दौरान एक मध्ययुगीन स्कॉटमैन के कंकाल के अवशेष पाए गए। ये एक नक्काशीदार स्मारक पत्थर से सजाया हुआ था। बलुआ पत्थर के स्लैब में एक कैवलरी क्रॉस और एक तलवार का चित्रण किया गया था, जो बताता है कि ये कंकाल कभी एक शूरवीर योद्धा था। एक पार्किंग स्थल के नीचे दफन होना ये हर युवा शूरवीर का सपना होता है। खैर, मजाक एक तरफ, पार्किंग स्थल शायद रईसों के लिए लोकप्रिय हैंगआउट प्रतीत होते हैं और एक विशेष कार पार्क साफ तौर से एक राजा के लिए फिट था। बोसवर्थ फील्ड की लड़ाई में मारे जाने के 500 साल के बाद 2012 में इंग्लैंड के लिसेस्टर में किंग रिचर्ड द्वितीय के अवशेष एक पार्किंग स्थल के नीचे पाए गए थे। उनकी खोज का जश्न मनाया गया था और मार्च 2015 में उन्हें फिर से दफनाया गया, शायद किसी बस स्टैंड या सार्वजनिक शौचालय के नीचे। नंबर एक, फेंटे हुए डायनो। 2015 में चीनी शहर हेयुआन में सड़क की मरम्मत करते समय श्रमिकों को कुछ ऐसा दिखाई दिया जिसकी वहां मिलने की कोई संभावना नहीं थी। फुटपाथ के केवल एक फीट नीचे डायनासोर के 43 अंडों के फॉसिल थे, जिनमें से 19 पूरी तरह साबुत थे। प्रत्येक अंडे व्यास में 4 से 5 इंच तक के थे। हालांकि उनकी प्रजातियों का अभी तक पता नहीं चला है, लेकिन उनका ऐसे बिल्ट अप एरिया में भी बचे रहना पुरातत्वविदों के लिए चकित कर देने वाला था। जिस तरह के लाल बलुआ पत्थर में वे जड़े हुए थे, उसमें ग्रामीण इलाकों में इस तरह के अंडों के कई अन्य नमूने साबुत पाए गए हैं, लेकिन इतनी शहरी जगह में ऐसा कभी नहीं देखा गया है। हेयुआन डायनासोर संग्रहालय का एक हैरत अंगेज करने वाला दावा यह है कि उन्नीस सौ छियानवे से इस शहर में सत्रह हजार से अधिक फॉसिल अंडे पाए गए हैं। इस शहर ने खुद को चीन का डायनासोर का घर भी करार दे दिया है और ये पहचान यहाँ के लोगों में समाई हुई है। ये साफ तौर पर तब देखा गया जब घटनास्थल पर एक मजदूर ने दो अंडे लेकर भागने की कोशिश की, लेकिन स्थानीय लोगों की भीड़ ने उसको रोक दिया। आश्चर्यजनक रूप से उन्होंने साइट के चारों ओर एक मानव श्रृंखला बनाई जब तक कि अंडों को सुरक्षित रूप से जांच के लिए नहीं ले जाया गया। ऐसा लगता है कि इस खोज के बाद उत्पन्न हुई इस दिल को छू लेने वाली एकता ने उस समुदाय के एक जानदार रूप को सामने ला दिया है। क्या इनमें से किसी भी खोज ने आपको आपके आसपास किसी निर्माण स्थल पर फावड़ा लेकर जाने के लिए प्रेरित किया है? क्या आपको कभी मरम्मत या खुदाई करते समय कुछ अजीब मिला है? मुझे नीचे टिप्पणी करके जरूर बताएं। देखने के लिए शुक्रिया। देखने के लिए।